हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का share market report YouTube channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं Indian renewable energy development agency limited के बारे में, जिसे कि आप सभी लोग शॉर्ट फॉर्म में IREDA के नाम से जानते हैं। दोस्तों, मैं वीडियो को शुरू करूं इससे पहले आप सभी लोगों से जानना चाहता हूं कि क्या आपके पास में इस कंपनी का शेयर है या फिर नहीं है। आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे इस कंपनी के मार्केट कैप के बारे में। तो इस कंपनी का मार्केट कैप 76,402 करोड़ रुपीस का है। अगर दोस्तों बात करें हम कंपनी के करंट share price की, तो ये 291 रुपीस 30 पैसा है और कंपनी का जो 52 वीक का हाई था ये 310 रुपीस था। अब दोस्तों एक बार हम कंपनी के अंदर शेयर होल्डिंग का पैटर्न देख लेते हैं। तो कंपनी में फॉरेन इंस्टीट्यूशन की शेयर होल्डिंग 2.7% की है। कंपनी में अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की शेयर होल्डिंग 0.18% की है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी कंपनी के अंदर 75% की है और रिटेल एंड अदर की शेयर होल्डिंग कंपनी में 21.88% की है। अब दोस्तों एक बार हम कंपनी के फंडामेंटल्स देखेंगे। कंपनी का पीई रेशो 54.93 का है, जबकि इस सेक्टर का जो पीई रेशो है ये 20.80 का है। कंपनी का आरओई 17.28% का है। कंपनी का आरओसीई 9.29% है। ये कंपनी अपने निवेशकों को कोई भी डिविडेंड नहीं देती है और कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी 5.80 है। यानी कि दोस्तों इस कंपनी का जो डेप्ट टू इक्विटी है ये बहुत ही ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है, जो कि दोस्तों एक चिंता का विषय है। अब दोस्तों एक बार हम कंपनी में प्रॉफिट और लॉस की रिपोर्ट देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले एक बार हम कंपनी की ईयर वाइज प्रॉफिट और लॉस की रिपोर्ट देखेंगे। तो आप यहां देख सकते हैं कि 2024 में कंपनी को 1252 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जबकि 2023 में कंपनी को 865 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। यानी कि दोस्तों 2023 की तुलना 2024 में कंपनी को प्रॉफिट ज़्यादा हुआ है। बाकी अगर आप इस ग्राफ को देखेंगे तो यही पाएंगे कि पिछले पाँच साल से कंपनी लगातार अपने प्रॉफिट को इंक्रीज कर रही है। अब एक बार हम कंपनी की क्वार्टर वाइज प्रॉफिट लॉस की रिपोर्ट देख लेते हैं। तो दोस्तों हमारे पास में कंपनी का ज़्यादा डेटा तो नहीं है क्वार्टर वाइज प्रॉफिट लॉस का, लेकिन जो डेटा है आपके सामने दिखाई दे रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जून 2024 में कंपनी ने 384 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया है, जबकि जून 2023 में कंपनी ने 295 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था। यानी कि जून 2023 की तुलना जून 2024 में कंपनी ने ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से और कंपनी के निवेशकों के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ही अच्छी बात है। अब दोस्तों एक बार हम कंपनी की share market में रिटर्न की रिपोर्ट देखेंगे। तो आप यहां देख सकते हैं कि 1 दिसंबर 2023 से लेकर अभी तक इस कंपनी ने अपने निवेशकों को 364% का रिटर्न दिया है। पिछले छः महीने में कंपनी ने 139% का रिटर्न दिया है। पिछले एक महीने में कंपनी ने अपने निवेशकों को 64% का रिटर्न दिया है और लास्ट के फाइव डेज के अंदर कंपनी ने अपने निवेशकों को 19 यानी कि 19% का रिटर्न दिया है। दोस्तों, अभी आपने Indian renewable energy development agency limited से संबंधित आंकड़े देखे हैं। आपने यहाँ देखा कि कंपनी के अंदर हमें चार तरह की शेयर होल्डिंग देखने को मिल रही है। कंपनी का पीई रेशो हाई देखने को मिल रहा है। कंपनी अपने निवेशकों को कोई भी डिविडेंड नहीं देती है और कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हाई यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी 5.80 का है, जो कि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा होता है। अब दोस्तों अगर हम बात करें कंपनी की प्रॉफिट लॉस की, तो हम ये देखते हैं कि चाहे बात करें क्वार्टर वाइज या फिर ईयर वाइज, कंपनी बहुत अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रही है और अपने प्रॉफिट को इंक्रीज भी कर रही है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कंपनी की share market में रिटर्न के बारे में। तो दोस्तों जब से ये कंपनी share market में आई है, कंपनी ने गदर मचा रखा है। आप सभी देख सकते हैं कि दिसंबर 2023 से लेकर अभी तक इस कंपनी ने अपने निवेशकों को 364% का रिटर्न दे दिया है। यानी कि दोस्तों लगभग लगभग साढ़े सात महीने के अंदर ही कंपनी ने 364% का रिटर्न अपने निवेशकों को दे दिया है। और अगर दोस्तों आप कंपनी की पिछले एक महीने की रिपोर्ट देखेंगे तो यहाँ पर ये पाते हैं कि 64% का रिटर्न दिया है और लास्ट के फाइव डेज के अंदर भी कंपनी ने 19 यानी कि 19% का रिटर्न दिया है। यानी कि दोस्तों जब से ये कंपनी share market में आई है, बहुत ही धमाकेदार, बहुत ही ताबड़तोड़ रिटर्न अपने निवेशकों को दे रही है। लेकिन आप लोग किसी भी तरह का निवेश करने से पहले अपने financial adviser की सलाह जरूर ले लें और खुद भी एक बार डिटेल में अच्छे तरीके से रिसर्च और स्टडी जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए और आप लोगों ने वीडियो को यहाँ तक देखा इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूंगा एक और नए वीडियो में। जब तक के लिए टाटा, बाय बाय।